Good morning students, how are you all? I hope आप सभी घर पे सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे So students, आज मैं डांस के रिलेटेड आपको कुछ बताने जा रहे हूँ जो बहुत से students को पता भी होगा, शायद नहीं भी पता होगा So students, first let me know, what is the full form of dance? जैसे मैंने आपको अभी बताया कि बहुत से बच्चों को नहीं भी पता होगा So students, start करते हैं मेरी आज की इस वीडियो में First letter D, D, discipline You should have a discipline जैसे आप सभी बच्चों को पता है कि मैं जब भी आपकी class लेती हूँ मैं हमेशा आपको एक ही बात समझाती है कि आप बच्चों में discipline होना चाहिए Second letter A Attitude Attitude means opinion, thinking, feeling आप जब भी कोई भी काम करते हो जूरी नहीं dance, कोई भी काम करते हो आपको उसको मनुवृती से करना चाहिए, मन से करना चाहिए, ओके Next letter N, N, new New means आपको कुछ निया करना है निया जो आपने पहले कभी नहीं किया Means कुछ निया, जैसे मैं भी आपको बहुत सार बच्चों को हमेशा ये बात बोलती हूँ कि आप बच्चे कुछ निया करो, कुछ निया करो कि ये पुराना हो गया, आपने ये पहले भी किया था कुछ निया करते हैं तो आपको कुछ निया करके दिखाना है कुछ बिंदास की जो आपने पहले कभी नहीं किया So students Next, see See, confidence आप dance तो करते हो But आप में वो confidence दिखता नहीं है बहुत सारे बच्चे dance करते हैं, perform करते हैं school में भी करते हैं, बाहर भी करते हैं But आप में, जब तक आप बच्चों में वो confidence नहीं होगा, वो confidence आपका level नहीं होगा तब तक आप कहीं भी perform नहीं कर सकते नहीं कर बहुत सारे बच्चों में ऐसा होता भी है कि वो डर जाते हैं ऐसा कि पता नहीं क्या हो जाएगा तो वो अपना confidence level जो है वो अपना उसको एकदम से low कर देते हैं करने ही पाते हैं स्टूडेंस आपको ऐसा नहीं करना है जब भी आप कहीं भी perform करते हैं कहीं आप स्कूल में करते हैं कहीं आप बाहर कोई बड़े platform पे करते हैं तो आपको घबराना नहीं है सो आपने बस अपने mind में एक ही बात रखनी है no I can do it so students next letter है हमारा E E expression जो कि बहुत मस्ट है डांस के लिए अगर expression face smile जब आप बच्चों में नहीं होते हैं तो वो अदम से boring लगता है अच्छा नहीं लगता है जब भी आप भी कुछ भी करते हो आप एक चोटा सा स्टैपिक जब दक आपकी smile आपकी lipsing नहीं होगी तो वो मज़ा नहीं आएगा सभी बोलेंगी यह कितना यह अच्छा नहीं था boring आप कहीं भी देखो अभी जैसे अभी हमारा अभी एक dance का competition हुआ बहुत सारे बच्चो expression भी थे जो कि आपको मैं ने आप हमारा जो letter E expression आपको मैं बता रहे हैं तो जब तक आपकी expression नहीं होगे तो वो वो आपका जो dance है वो मज़ा नहीं आएगा देखने किसी को भी अच्छा नहीं लाएगा तो आपकी marks कर सकते हैं so students जब भी आप कहीं भी perform करो कहीं आप अपन कहीं कहीं आप जब भी आप कहीं शादियों में जाते हो कहीं marriage attend करते हो कहीं schools में functions में करते हो कहीं आप बाहर करते हो तो आपके जो face पे smile expression जब तक नहीं होगी तो वो मज़ा नहीं आएगा dance नहीं होगा उसको dance नहीं कहलाएगा okay so students आज के लिए बस इतना ही मेरी next वीडिय कि dance होता क्या what is dance? जब तक आप बच्चों को बेसिक नहीं पता चलेगा तो आप डांस कैसे कर पाऊगे, ओके, और गुडबाए, गर पे रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, थैंक यू